प्रदेश में हाल ही में हुए विधानसभा चुनाव में Congress के लिए निराशाजनक परिणाम आए, जिसके बाद प्रदेश में अब नए चेहरे की तलाश शुरू हो चुकी है। नेता प्रतिपक्ष को लेकर कई नामों की चर्चा हो रही है, लेकिन इसी बीच उमेश पटेल को दिल्ली से बुलावा आ गया है। हालांकि प्रदेश में नेता प्रतिपक्ष के पद के लिए उमेश पटेल के अलावा Bhupesh Baghel, चरणदास महंत, कवासी लखमा और लखेश्वर बघेल के नाम भी चर्चा में हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार खरसिया के तीसरी बार के विधायक और Congress सरकार के कद्दावर मंत्री रहे शहीद नंद कुमार पटेल के बेटे उमेश पटेल के नाम की चर्चा जोरों पर है। सूत्रों की माने तो उमेश नंद कुमार पटेल को दिल्ली दरबार से बुलावा आ गया है। उमेश पटेल की छवि एक बेदाग नेता की है और उन्हें सत्ता और संगठन में काम करने का एक अच्छा अनुभव है। विधानसभा चुनाव की बात करें तो जहां एक ओर सारे मंत्री और बड़े नाम हार गए, वहीं पटेल परिवार की परंपरागत सीट से फिर एक बार उमेश पटेल रिकॉर्ड मतों से जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं। उनके पिता शहीद नंदकुमार पटेल प्रदेश के कद्दावर नेता थे और विपक्ष में रहते हुए पार्टी को मजबूत करने के लिए प्रदेश में निकली परिवर्तन यात्रा का नेतृत्व करते हुए अपने प्राणों की आहुति दी थी। विधानसभा चुनाव के प्रचार के दौरान खरसिया के कार्यक्रम में राहुल गांधी ने खुले मंच से शहीद नंदकुमार पटेल की तारीफ की थी और साथ ही जनता से उमेश पटेल को जिताकर भेजने की बात कही थी। वहीं अब देखना दिलचस्प होगा कि नेता प्रतिपक्ष की कमान सौंपने की तलाश कहीं उमेश पटेल पर आकर तो नहीं रुकती है। उमेश पटेल प्रदेश में युवाओं के बीच अपनी जबरदस्त लोकप्रियता के लिए प्रसिद्ध हैं। विपक्ष में प्रदेश युवा Congress के अध्यक्ष रहते हुए अपनी जबरदस्त कार्यक्षमता का परिचय देते हुए पूरे प्रदेश में युवाओं को एकजुट करके दिखाया था। बता दें कि 2018 की सरकार बनने में युवाओं ने एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो अब देखना ये होगा कि उमेश पटेल को नेता प्रतिपक्ष बनाया जाता है या नहीं। आपकी क्या राय है, क्या उमेश पटेल को नेता प्रतिपक्ष बनाना चाहिए या फिर Bhupesh Baghel, चरणदास महंत, कवासी लखमा या लखेश्वर बघेल, इनमें से किसी एक को नेता प्रतिपक्ष बनाना चाहिए? इसमें आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर जरूर बताइए। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और Share जरूर करें और हमारे चैनल Khabar Bebak को सब्सक्राइब करना ना भूलें।